मैं उनको बधाई देना चाहूँगी और मैं उम्मीद करूँगी कि अब जो जनता की सही बात है, बहुत मन की बात दो टर्म जनता ने आपकी सुनी, अब जन की बात सुनेंगे। सिंपल मेजॉरिटी से पीछे रह गई है भारतीय जनता पार्टी, वही भारतीय जनता पार्टी जहां प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पार्लियामेंट में कहा था कि 400 का आंकड़ा पार करेंगे, 370 तो बीजेपी ही लेकर आएगी। तो जनता ने दिखा दिया कि उनका वोट जो है सोच समझकर अपना विवेक का इस्तेमाल कर कर उन्होंने दिया है और अब इनकी जिम्मेदारी बनेगी कि तीसरे टर्म में अपने एलाइज को तो साथ लेकर चले ही, पर ऑपोजिशन के भी जो सवाल हैं, ऑपोजिशन के जो रोल है, जो भूमिका एकदम से ख़त्म करने की कोशिश नरेंद्र मोदी जी ने की थी पहले दो टर्म्स में, जब मन आता था लोगों को सस्पेंड कर देते थे, अपने कंट्रोवर्शियल बिल्स पास करते थे, उसको नियंत्रण में लाया जाएगा और देश की उन्नति और प्रगति जिस तरीके से होनी चाहिए, जिस रफ्तार से होनी चाहिए, उम्मीद करती हूँ कि इनके नेतृत्व में अब सही दिशा में काम होगा, क्योंकि अब ये एक वीकर मैंडेट से आए हैं और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी उस शहंशाह की तरह नहीं काम करेंगे जैसे नोटबंदी कर दी रातों रात, कैबिनेट को ना लेकर, सारे कैबिनेट को साथ लेकर चलेंगे और देश के हित में काम करेंगे।
सोनिया गांधी ने कहा है कि पीएम मोदी की ये पॉलिटिकल और मॉरल डिफीट है।
बिल्कुल, अगर आप देखेंगे कि जिस तरीके से अब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी और सारे ही उनके मंत्रियों में इतना अहंकार आ गया था, बार बार ये कहते थे जनता ने हमें इतना बड़ा मैंडेट दिया, हम किसी सवाल का जवाब नहीं देंगे। इतिहास में पहली बार हुआ होगा कि डेढ़ सौ से ज़्यादा सांसदों को सस्पेंड कर दिया गया क्योंकि वो सवाल पूछ रहे थे पार्लियामेंट अटैक को लेकर। फिर देश ने ये भी देखा कि इस तरीके से एजेंसीज का दुरुपयोग हुआ, ED, CBI, income tax, election commission, media houses, सबको ही घुटनों पे टेक दिया था और वो लोग गिड़गिड़ा रहे थे सत्ता के सामने। तो जनता ने उसका जवाब दिया है और जनता ने उनको सिंपल मेजॉरिटी से भी दूर रखा है। तो ये नरेंद्र मोदी जी की पॉलिटिकल और मॉरल डिफीट इसलिए है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी सब जगह जा जाकर डंका पीट रहे थे कि उनको 400 से ज़्यादा आंकड़े आने वाले हैं, 370 तो सिर्फ बीजेपी लेकर जाएगी। तो जनता ने उनको हकीकत से अवगत किया है, जनता ने कह दिया है कि बहुत हो गई आपके मन की बात, अब करो जन की बात।
ममता बनर्जी ने कहा है कि पार्ट the swearing ceremony, उनको ना वहाँ पर उनको इन्विटेशन दिया, वो जाएंगे भी नहीं। वहीं कांग्रेस के नेता ने भी ये कहा है कि इन्विटेशन तो आएगा तो हम उसको सोचेंगे।
देखिए, जिस मंशा से इनविटेशन जाता है, जहां विपक्ष की एक अहम भूमिका होती है, उस मंशा से इनविटेशन नहीं आया है और इनविटेशन आने में भी देरी हुई है। मैं मानती हूँ कि ये सेरेमोनियल ओथ से ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये है कि किस तरीके से ये सरकार चलेगी और जब प्रधानमंत्री आज ओथ लेंगे, वो जनता के काम, जनता के विकास के लिए काम करेंगे और देश की प्रगति और उन्नति के काम करेंगे, ना कि उनके अहंकार के चलते, उनकी शाहनशाह जैसी जो आदतें पड़ गई थी उसके चलते ये ओथ टेकिंग सेरेमनी नहीं होगी। ओथ टेकिंग से ज़्यादा मैं मानती हूँ उनका कार्यकाल रहेगा।
सोनिया गांधी रीइलेक्ट हुई है कांग्रेस पार्लियामेंट्री
मैं उनको बधाई देना चाहूँगी। मैं उम्मीद करती हूँ कि जिस तरीके से उन्होंने कांग्रेस पार्टी की जिम्मेदारी एज अ प्रेसिडेंट ली है, as parliamentary party leader continued उनका टेन्योर रहा है और उन्होंने दशा और दिशा दिखाई है कांग्रेस पार्टी को। Congress will continue to take an important role, opposition की भूमिका अच्छे से निभाएगी और जनता की आवाज़ जिस कारण से विपक्ष को आज इतने बहुमत देकर मत देकर जनता ने भेजा है, वो उस पर खरे खरा खरे उतरेंगे और जो भी ऐसे काम हैं जो देश के खिलाफ हैं उसके ऊपर उनके पार्टी और अलायंस साथ साथ काम करेंगे।